नमस्कार दोस्तों, मैं RohanSharma स्वागत करता हूं सभी का आपके अपने चैनल Jyotish and Vastu में। कैसे हैं आप सभी? आज हम यहां पर बात करने वाले हैं ट्वेंटी ऑफ December 2021 के बारे में। 20 दिसंबर 2021 आप सभी के लिए कैसा जाने वाला है, कहां पर आप सभी को सावधानी रखनी है, क्या चीजें आप सभी को करनी है और क्या करने से आप सभी को बचना है, इसके बारे में हम आज इस वीडियो में बात करेंगे। साथ ही साथ हम बात करेंगे यहाँ पर अचूक उपाय के बारे में और एंजल नंबर के बारे में, जिसको करने से आप अपने इस दिन को और भी ज्यादा बेहतरीन यहाँ पर बना सकते हैं। ट्वेंटिएथ ऑफ December 2021 ये जो दिन है, सोमवार का दिन, सप्ताह की शुरुआत का दिन आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाला है। बट कहीं ना कहीं जितना दिन ये महत्वपूर्ण है उतना आप इस दिन को सीरियस लेते हुए मुझे दिखाई नहीं देते। जी हाँ, जो कैलकुलेशन आती है, जो ग्रहों नक्षत्रों की चाल आती है, वो आपके दिन को कहीं ना कहीं थोड़ा सा डाइवर्स करती है। इस कारण से थोड़ी सी परेशानियां आपको ज़्यादा महसूस हो सकती है, इसके पूरे पूरे चांसेस यहाँ पर बनते हैं। इसका मतलब है कि आपकी एनर्जी जो रहेगी वो काफ़ी ज़्यादा लो रहेगी और आप शायद इस हफ्ते में उतना ज़्यादा एक्टिव नहीं हो पाएंगे, इस पर्टिकुलर दिन में उतना ज़्यादा एक्टिव नहीं हो पाएंगे जितना आपको होना चाहिए, और उसके कारण से आपको थोड़ा सा परेशानियां हो सकती हैं। वर्क प्लेस पर आपको किसी के साथ अनबन हो सकती है, आपको डांट भी पड़ सकती है, इसके भी पूरे पूरे चांसेस हैं। तो अपने बॉसेस से अगर आपको अप्रिशिएशन चाहिए, अच्छी बातें सुननी है, तो थोड़ा सा एक्टिवनेस दिखानी पड़ेगी, नहीं तो पता चला कि आपको नेगेटिव चीज़ें सुनने को मिल गई और पूरा सप्ताह का पहला दिन ही खराब यहाँ पर होता हुआ दिखाई दे गया। तो इसीलिए वर्क प्लेस पर बहुत ज़्यादा सावधान रहने की आपको ज़रूरत है। आराम से जाइए, अपने काम पर पूरा फोकस करिए, लेजीनेस हटा दीजिए, थोड़ा सा एक्टिव हो जाइए और अपने आप को स्टेबल करने की कोशिश करिए, तो शायद दिन आपका अच्छा चला जाएगा। आज के दिन इरिटेशन थोड़ा सा रहेगा, एक थोड़ा सा फ्रस्ट्रेशन कहीं ना कहीं रहेगा और उस इरिटेशन, उस फ्रस्ट्रेशन के कारण से आप काफी ज्यादा डिसबैलेंस रह सकते हैं। तो इस बात का आपको विशेष ध्यान यहां पर रखना है कि कॉन्फिडेंस लेवल जो है वो थोड़ा सा वीक है आज आपका, और कॉन्फिडेंस लेवल वीक होने के कारण से काफी ज्यादा मन में ख्याल आ सकते हैं, मन में बातें आ सकती हैं और अपना गुस्सा किसी और पर निकालने की भी कोशिश यहां पर आप कर सकते हैं। तो इस बात का आपको पूरा पूरा ध्यान रखना है, अपने बिहेवियर के कारण से किसी और को नुकसान नहीं पहुंचाना है, इस बात का ध्यान रखिएगा। इसके अलावा यहां पर देखा जाए तो रिलेशनशिप में भी थोड़ी अनबन हो सकती है, थोड़ी परेशानियां हो सकती हैं, तो रिलेशनशिप में भी बहुत संभल कर यहां पर चलने की जरूरत है। हाय हेलो करिए, प्यार से बात करिए, अननेसेसरी के आर्ग्यूमेंट को हटाइए और अग्रेशन को पूरी तरह से कंट्रोल में रखिएगा, इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा ताकि आपको कोई दिक्कत, कोई परेशानी नहीं होगी।
इसके अलावा यहाँ पर देखा जाए तो ये जो समय है, गाड़ी चलाते समय थोड़ी सी सावधानी रखनी है। टाइम मैं आपको बता देता हूँ कब से कब तक आपको, खासकर दोपहर में अगर हम बात करें तो दो बजे से लेकर शाम को पाँच बजे तक के बीच में, हालांकि ज़्यादातर समय में आप इस गाड़ी इस समय में गाड़ी नहीं चलाएंगे, बट फिर भी इन केस अगर कोई चला जाता है गाड़ी चलाते समय तो वहाँ पर आप सभी को बहुत ज़्यादा ध्यान रखने की ज़रूरत है। इस टाइम फ्रेम में रिलैक्स रह के गाड़ी चलानी है ताकि कोई दिक्कत की परेशानी आपको ना हो। इसके अलावा रिलेशनशिप का मैंने आपको बता ही दिया, सेहत आपका ठीक रहेगा, बट थोड़ा सा हेडेक, थोड़ा सा माइग्रेन आपको हो सकता है या थोड़ी सी इरिटेशन के कारण से थोड़ी परेशानियां आपको महसूस हो सकती है। अदरवाइज कोई मेजर दिक्कत, मेजर परेशानी यहाँ पर नहीं दिखाई देती। ओवरऑल देखा जाए तो ये समय आपके लिए ठीक रहेगा, कोई दिक्कत नहीं होगी। नेचर की अगर बात करें, देश और दुनिया की अगर बात करें तो सर्दी का जो मौसम है ये एक कड़ाके की सर्दी में बदलने वाला है और उसकी शुरुआत यहाँ से होती हुई दिखाई देगी। 19 तारीख को हम क्रॉस कर चुके हैं, अब समय यहाँ पर बदल रहा है और 20 तारीख का दिन अपने आप में काफी ज्यादा सर्द भरा दिन हो सकता है। और पश्चिम दिशा वेस्ट डायरेक्शन में तो सर्दियां ज्यादा पड़ती हुई दिखाई देंगी और यहाँ पर अब बर्फबारी की भी शुरुआत होती हुई दिखाई देती है। तो ये जो दिन है ये कहीं ना कहीं इस तरह की कैलकुलेशन यहाँ पर आपको देता है। साथ ही साथ देखा जाए तो देश और दुनिया में बाकी सारी चीजें बैलेंस रहेंगी, कोई बहुत ज्यादा परेशानी वाली बात नहीं रहेगी। बट यस, र्यूमर्स फैलते हुए नजर आएंगे या फिर छोटी सी बात भी बड़ा बनते हुए यहां पर नजर आएगी, इसके भी पूरे पूरे चांसेस यहां पर दिखाई देते हैं। उम्मीद करूंगा कि ऐसी कोई बात ना हो, ऐसी कोई परेशानी ना हो और आप सभी को अननेसेसरी परेशान ना होना पड़े। राशियों के आधार पर देखा जाए तो वृषभ राशि आपके लिए दिन ठीक है, आज कहीं ना कहीं फायदा उठ मिलेगा आपको, फायदा आपको उठा लेना चाहिए। मिथुन राशि के लिए भी आज का दिन ठीक है, कोई दिक्कत कोई परेशानी यहाँ पर नहीं है आपको। और तुला राशि के लिए भी ये दिन कहीं ना कहीं अच्छा है, आप बैलेंस होकर अपने इस दिन को निकाल पाएंगे आराम से। और कुंभ राशि के लिए भी दिन काफी ज्यादा ठीक है, मीन राशि वालों के लिए भी दिन यहाँ पर ठीक जाता हुआ दिखाई देता है। नंबर्स में अगर हम यहाँ पर बात करें तो नंबर दो, नंबर तीन, नंबर चार, नंबर पांच और नंबर आठ के लिए यहाँ पर दिन सही है, कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं है। अल्फाबेट्स में अगर हम देख लेते हैं तो अल्फाबेट्स में यहाँ पर B, C, E, H, M, N, P, L, R, आप सभी के लिए दिन कहीं ना कहीं आज के समय में आ, ये जो दिन रहेगा ये काफी ज्यादा अच्छा जाने वाला है, कहीं कोई दिक्कत कोई परेशानी आपको नहीं होगी। चलिए अब बात कर लेते हैं यहाँ पर जन्मदिन के लिए। अगर आज आपका जन्मदिन है या फिर आज आपकी एनिवर्सरी है या फिर आज आपके जीवन का कोई विशेष दिन है तो आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं। मैं यही प्रार्थना करता हूं कि आपका दिन मंगलमय हो, कहीं कोई दिक्कत कोई परेशानी आपको ना हो। अगर आज आपका जन्मदिन है तो ये आने वाला जो साल है ये आपके लिए काफी ज्यादा मिक्स रिजल्ट लेता हुआ नजर आएगा। मतलब कि कहीं ना कहीं ऑन ऑफ ऑन ऑफ वाली सिचुएशन ये साल आपको देता हुआ नजर आएगा और आपको काफी ज्यादा मेहनत करनी पड़ेगी इस साल में अपने आप को स्टेबल करने में।
तो इसलिए आराम से साल को निकालिएगा, परेशान बिल्कुल भी मत होइएगा और जितना हो सके रिलैक्स रख के अपने साल को अच्छे से एंजॉय करने की कोशिश करिएगा, तो वो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा। उम्मीद करूंगा कि ये साल आपके लिए मंगलमय हो और आपके सारे काम बने, कोई भी काम अधूरा ना रहे। अब चलिए वैदिक उपाय में आप लोगों को क्या-क्या करना है नोट कर लीजिए फटाफट से। आज के दिन जो उपाय आपको करने हैं उसमें सबसे पहला जो उपाय रहेगा कि आपको सुबह सुबह उठ के नहाते समय पानी में हल्का सा कच्चा दूध मिला देना है। अगर रॉ मिल्क आप मिला पाएँ तो वो बहुत ही ज़्यादा अच्छी बात रहेगी। थोड़ा वाइटिश दूध और उससे स्नान करिए, काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा। अपने माता पिता का सम्मान करिएगा आज के दिन और खासकर उनसे ब्लेसिंग्स ज़रूर लीजिएगा। दोनों को एक साथ बिठा के बातचीत करने की कोशिश करिएगा तो वो भी आपके लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा। और थोड़ा टाइम फैमिली के साथ स्पेंड करने की कोशिश करिएगा सो that कि वो जो अग्रेशन और इरिटेशन है वो पॉजिटिविटी में कन्वर्ट होगा आपका और आपका दिन भी कहीं ना कहीं अच्छा जाता हुआ दिखाई देगा। आज के दिन बच्चों के साथ भी थोड़ा समय व्यतीत करिएगा, बच्चों के साथ थोड़ा टाइम स्पेंड करने की कोशिश करिएगा और बच्चों को कुछ खिलाने की या कुछ देने की कोशिश ज़रूर करिएगा, चाहे एक चॉकलेट ही क्यों ना हो, वो भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा। आज के दिन आपको दो चीज़ें करनी है। अगर बाहर विशेष किसी काम के लिए जाते हैं तो आप व्हाइट कलर और क्रीम कलर का इस्तेमाल करिएगा, थोड़ा सा लाइटिश कलर का इस्तेमाल करिएगा, वो भी आपके लिए अच्छा रहेगा, कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं होगी। और दूसरी चीज़, अगर आप आज किसी के साथ कोई डील साइन करते हैं तो कोशिश करिएगा कि अपने हाथ में कुछ व्हाइट कलर का ज़रूर रखें और उसके बाद ही कोई डील साइन करें तो वो आपके लिए अच्छा रहेगा, आपको अननेसेसरी की ट्रबल या प्रॉब्लम से बच पाएंगे। इसके अलावा एक और महत्वपूर्ण उपाय जो कि आपको करना है आज के दिन, अगर पॉसिबल हो पाए तो एक तांबे का लोटा लीजिएगा, उसमें जल लीजिएगा और चावल के कुछ दाने डालिएगा और पीपल के पेड़ पर वो जल प्रवाहित कर दीजिएगा, वो भी आपके लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा। इसके अलावा आपको और कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं होगी, बहुत आराम से दिन आपका निकल जाएगा। एंजल नंबर का जो इस्तेमाल आपको करना है आज के दिन, नोट कर लीजिए कि कौन सा नंबर है। आज का जो नंबर है ये नंबर पीस और पेशेंस दोनों को मिला के आपके लिए बना है और ये आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छी एनर्जी देता हुआ दिखाई देगा। आज का जो नंबर है उसमें है 2461। बहुत ही इंपॉर्टेंट नंबर है, बहुत ही इंटरेस्टिंग नंबर है और बहुत ही ज़्यादा पावरफुल नंबर है। इस नंबर का इस्तेमाल करके आप अपने दिन को अच्छा कर सकते हैं और कहीं कोई दिक्कत कोई परेशानी आपको नहीं होगी। उम्मीद करूंगा कि ये दिन आपके लिए शानदार जाएगा, कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं आएगी और आप बड़े आराम से इस दिन को निकाल पाएंगे। उम्मीद करूंगा कि वीडियो भी आपको अच्छा लगेगा। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन पर जरूर से क्लिक करिएगा। इसके अलावा कुछ पूछना चाहते हैं, कुछ जानना चाहते हैं, अपने बारे में कुछ समझना चाहते हैं, आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। मैं पूरी पूरी कोशिश करूंगा आप सभी की हर संभव मदद यहाँ पर कर सकूं। धन्यवाद।